सच है विपत्ति जब आती है, कायर को ही दहलाती है, सूरमा नहीं विचलित हो। ये जो छोटी सी फेलियर की चिंगारी जो यूजी सेट में जिन भी कैंडिडेट्स का रिजल्ट पॉजिटिव नहीं रहा, उनके रिजल्ट से कई लोगों के मन अशांत हुए होंगे, बहुत ज़्यादा डीमोटिवेट हुए होंगे। तो असफलताओं से डीमोटिवेशन आना, असफलताओं से डिप्रेशन नहीं पर डीमोटिवेशन आना एकदम प्राकृतिक क्रिया है। अगर आपको असफलताओं से डीमोटिवेशन और सफलताओं से मोटिवेशन नहीं आता है, इसका मतलब है कि आप थोड़ी सी किसी अननेचुरल एक्टिविटी या अननेचुरल कंडीशन से गुजर रहे हैं। तो अगर आप असफलता से आज अगर आपका रिजल्ट पॉजिटिव नहीं आया और उससे आप सभी लोग डीमोटिवेटेड हैं, तो इसमें कुछ भी अननेचुरल नहीं है। ये एकदम स्वाभाविक सी बात है कि जब भी हमें सफलता मिलती है, रिवार्ड्स मिलता है, तो हम लोग खुश होते हैं, और जब असफलता मिलती है तो हम दुखी होते हैं। तो इसमें कोई भी ऐसी बात नहीं है जो कि आप लोगों के लिए परेशानी की बात हो। लेकिन अब इसमें बहुत देर तक फंसे रहना, इस ये जो फेज आया है, इस फेज में बहुत देर तक अटके रहना, ये एक समस्या है। देखिए, दो चीज़ें होती हैं। जब हम कोई डिसीज़न लेते हैं कि हमको कोई एग्ज़ाम देना है, तो उसकी दो कंडीशन होती हैं कि या तो हम उसमें अ, सफल हो जाएंगे, पास हो जाएंगे, बेस्ट कंडीशन, या तो हम उसमें फेल हो जाएंगे, वर्स्ट कंडीशन। तो जब हम कोई डिसीज़न लेते हैं तो हमको दो अ, जो कंडीशंस हैं, यानी कि दो जो हमारे कंडीशन है, वो हमेशा माइंड में लेकर चलना चाहिए।
एक होती है बेस्ट कंडीशन और एक होती है वर्स्ट कंडीशन। बेस्ट कंडीशन के हम सफल हो जाएं, वर्स्ट कंडीशन के हम सफल नहीं होंगे। अगर दोनों माइंड में आपने इमेजिन कर लिया है तो फिर उस परिणाम के बाद आपको कोई बहुत फ़र्क नहीं पड़ेगा। फ़र्क बस ये पड़ेगा कि आपसे जो गलतियाँ हुई, जो भी आपने गलतियाँ मिस्टेक्स कमिट की लास्ट एग्ज़ाम्स में, लास्ट अपनी परीक्षा में, उस वो अब गलतियाँ आप जो है नेक्स्ट परीक्षा में नहीं करेंगे और वो मिस्टेक्स आपसे नेक्स्ट एग्जामिनेशन में बिल्कुल भी कमिट नहीं होने वाली हैं। देखिए, लाइफ एक रूटीन है और रूटीन में दो चीज़ें होती हैं, जीत और हार, कभी मोटिवेशन कभी डीमोटिवेशन। तो मोटिवेटन्स मोटिवेशन से बहुत ज़्यादा बहकना नहीं है और डीमोटिवेशन से ज़्यादा टूटना नहीं है। हार और जीत में हमारी जो ज़िंदगी की गति है वो इतनी अफेक्ट नहीं हो जानी चाहिए कि वो एकदम रुक जाए, चलती रहनी चाहिए। चलिए, ये तो रहा मेरा प्रयास थोड़ा बहुत आप लोगों को मोटिवेट करने का कि आप लोग जो भी आप लोगों के आने वाले दिन हैं आप उनमें अच्छे मन से, पूरे लगन से, पूरी दृढ़ निष्ठा से काम कर सकें, मेहनत कर सकें, पढ़ाई कर सकें। तो आप लोगों के लिए एक खुशखबरी भी है। देखिए, आज है पाँच नवंबर, पूरी फैक्ट्स एंड डेटा के साथ बात होगी, हवा में बात नहीं करेंगे। आज है पाँच नवंबर और पाँच नवंबर को आप लोगों का रिज़ल्ट आ चुका है, ठीक है। लास्ट ईयर जो आप लोगों का रिज़ल्ट आया था वो रिज़ल्ट की डेट थी चार फरवरी। चार फरवरी को लास्ट ईयर रिज़ल्ट आया था, यानी कि आज से ठीक आ, तीन महीने बाद आप लास्ट ईयर आप लोगों का रिज़ल्ट आया था, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है, फरवरी में रिज़ल्ट आया था तो फिर जो आप लोगों का दिसंबर वाला सेशन था तो पहले ही ओवर हो चुका था। अभी भी यूजीसी के पास पूरे के पूरे पच्चीस दिन नवंबर के हैं और दिसंबर के पूरे के पूरे तीस दिन हैं। मेरी जहाँ तक से ये गणित कह रही है, मेरी समझ ये कहती है कि आप लोगों का जो नेक्स्ट यूजीसी नेट का नोटिफिकेशन है वो पंद्रह से बीस नवंबर के बीच आ जाना चाहिए और आप लोगों का जो फॉर्म ओपनिंग का फॉर्म रहेगा वो I think twenty या ट्वेंटी फाइव नवंबर से ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव दिसंबर तक रहना चाहिए और जो आप लोगों के एग्ज़ाम्स हैं वो फरवरी से मार्च के बीच में होने चाहिए। पूरा का पूरा जो मेरा अनुमान है वही कहता है। अब पॉसिबिलिटी भी यही है, यही न्याय ही होगा स्टूडेंट के साथ, because आप six six percent seven percent बच्चे दो बार साइकिल में सफल कर रहे हैं, सक्सेस हो रहे हैं और उनका नेट निकल रहा है, तो इसका मतलब है कि हर साल लगभग पाँच से छः परसेंट स्टूडेंट्स को लॉस हो रहा है। तो इतनी नाइंसाफ़ी तो यूजीसी नेट हमारे मेरे ख्याल से नहीं करेगा। और जिस तत्परता से जो तन्मयता चौदह अक्टूबर के एग्जामिनेशन के बाद यूजीसी ने दिखाई है वो सच में काबिल तारीफ़ है। हमने एनटीए को खूब जो है कोसा, खुला बारा कहा, क्योंकि वो डिज़र्व करता था उस टाइम पे। आप लोगों के एग्जामिनेशन की वजह से जो बार बार डिले हुआ उससे आप लोगों की तैयारी भी डिले हुई और जो आप लोगों की जो प्रिपरेशन की एक मोड होती है, प्रिपरेशन की जो फ्रिक्वेंसी होती है, वो उसको पोटेंशियल नहीं मिल पाया बहुत सारे कैंडिडेट्स का। इस वजह से बहुत लोगों का मे बी रिजल्ट अफेक्ट हुआ होगा, I accept that, ठीक है।
तो आप लोगों के जो नेक्स्ट यूजीसी दिसंबर का जो साइकिल है उसके होने के अभी आज से 99.9% चांसेस बढ़ गए हैं। और अगर ऐसा होता है, अगर आप लोगों का 15 से 20 नवंबर के बीच जो नेक्स्ट यूजीसी नेट साइकिल का नोटिफिकेशन है वो hundred ninety nine point nine percent release हो जाना चाहिए। और जैसे ही रिलीज होगा तो हम आप लोगों के लिए एक और खुशखबरी है कि जो कि मार्केट में और जो बड़े-बड़े बिजनेस इंस्टीट्यूशंस चलाते हैं, यूजीसी नेट के कोचिंग चलाते हैं, वो आपको टेस्ट सीरीज नहीं प्रोवाइड कराते हैं सस्ते दाम पे, क्योंकि सारे लोग कोचिंग अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। मुझे ऐसा पर्सनली फील होता है कि यूजीसी नेट के लिए लाइक जिसकी प्रिपरेशन बिल्कुल नहीं है, जिसको आ, कुछ भी नहीं पता है अपने सब्जेक्ट्स का, मैं उनकी बात नहीं कर रहा हूँ, पर जिनको थोड़ी बहुत भी नॉलेज है आ, अपने सब्जेक्ट की, फर्स्ट पेपर की, उनको I think coaching की ज़रूरत नहीं है। उनको ज़रूरत होती है टेस्ट सीरीज की, कि जिससे वो अपनी प्रैक्टिस कर सके, अपने जो भी पढ़ा है उससे अभ्यास में ला सके, अपने टाइम मैनेजमेंट कर सके और प्रैक्टिस करके अपना स्कोर बढ़ा सके। तो हम लोग प्रयास करेंगे जैसे ही आप लोगों का नेक्स्ट साइकिल का नोटिफिकेशन आएगा उससे 10, 12, 15 दिन के अंदर हम लोग जो है political science, English literature, Hindi literature, sociology, economics, इन सारे सब्जेक्ट की जितने भी बड़े सब्जेक्ट्स हैं उनकी टेस्ट सीरीज अपने इसी यूट्यूब चैनल पर लॉन्च करेंगे। आप लोगों के लिए एक जो है 10 पेपर की टेस्ट सीरीज लॉन्च की जाएगी, जिसमें 1000 क्वेश्चंस रहेंगे हर सब्जेक्ट में। एक टेस्ट सीरीज आप लोगों को डेमो के लिए दी जाएगी। आप लोग देखिएगा, आराम से चेक करिएगा और क्वेश्चन सॉल्व करिएगा। अगर आप लोगों की जो एक्सपेक्टेशंस हैं, जो जैसे नेट क्वेश्चंस बनाता है, उन क्वेश्चंस के पैरामीटर से अगर हमें टेस्ट सीरीज खरीदना उतरे तो आप बेशक उसको नहीं लीजिएगा। लेकिन मैं आ, हम जो है हमारी टीम इस बात का आप लोगों से दावा करते हैं, एकदम गारंटी देते हैं कि जो जिस लेवल के क्वेश्चंस नेट बनाता है, हम उसी लेवल के जो आप लोगों की टेस्ट सीरीज होगी पुराने क्वेश्चन पेपर्स के अकॉर्डिंग, और जो इम्पोर्टेंट, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होंगे हर सब्जेक्ट जिनसे क्वेश्चंस ज़्यादा बनते हैं, उन्हीं के उन्हीं से क्वेश्चंस हम लोग रखेंगे और उन्हीं से हम क्वेश्चंस फ्रेम करेंगे। आप लोगों को साथ में आंसर की भी प्रोवाइड की जाएगी, जिससे आप लोगों को टेस्ट सीरीज को सॉल्व करने के बाद कहीं कुछ ढूंढना ना पड़े। और उसमें जो है जीरो एरर की हम पॉसिबिलिटी, देखिए ह्यूमन एरर होती है, 1-2% एरर हो जाएगी तो पता नहीं, लेकिन हम लोग ट्राई करेंगे कि वो एकदम शत प्रतिशत सत्य आपको जो है टेस्ट सीरीज प्रोवाइड कराई जाए। तो चलिए, जैसा भी रहा आप लोगों का रिजल्ट उसको भूलिए और ज़िंदगी का नाम ही आगे बढ़ना है। तो आप आगे देखिए, हम जल्दी ही जो UGC NET political science, English literature और अन्य सब्जेक्ट्स के जो कंप्लीट प्रिपरेशन है कि कंप्लीट क्या होता है यूजीसी नेट, क्या क्या पढ़ना चाहिए, कौन सी बुक पढ़ना चाहिए, कहाँ से पढ़ना चाहिए, ये सारी चीज़ों की जो वीडियोज़ है वो जल्दी ही लॉन्च इस वीडियो चैनल पर रिलीज करेंगे। और आप लोगों को अपने वीडियोज़ के थ्रू हम एवरी पॉसिबल इन्फॉर्मेशन जो कि आप लोगों के लिए एकदम सही होगी वो प्रोवाइड कराने की कोशिश करेंगे। आप लोगों के लिए जो एकदम बेस्ट या सही रिसोर्सेस होंगे, जो ऑथेंटिक रिसोर्सेस होंगे, जिनसे क्वेश्चंस आते होंगे, वही रिसोर्सेस हम रिकमेंड करेंगे। अपना कुछ भी प्रमोट करने की कोशिश नहीं करेंगे, ना कोई बुक कुछ भी नहीं जो कि हम खुद से बनाए हो और ugc net में या किसी भी एग्जामिनेशन में आपके खासकर एग्जामिनेशन में उसका कोई फ़ायदा ना होता हो। हम वही बुक्स बताएंगे जहाँ से क्वेश्चंस आते होंगे, वही रिसोर्सेज आपको प्रोवाइड करेंगे, वही पीडीएफ देंगे। हमारे पास काफ़ी सारे पीडीएफ्स हैं जो आप लोगों की हेल्प कर सकते हैं। हमारा Whatsapp नंबर भी नीचे दिया गया है और आप लोगों को किसी भी सब्जेक्ट्स के पीडीएफ चाहिए, किसी भी टॉपिक के जो आप लोगों को नहीं मिल पा रहे हैं, हमको मैसेज करें, हम आप लोगों को एट फ्री ऑफ कॉस्ट, एकदम फ्री जो है वो प्रोवाइड कराएंगे, इसकी गारंटी है, ठीक है। तो चलिए, मैं आशा करता हूँ कि मैं आप लोगों की थोड़ी बहुत मदद करने में सफल रहा होऊंगा। इसी के साथ मैं आप जो लोग सफल हो गए हैं उनको मैं बस बधाई दे सकता हूँ, कुछ नहीं कहना चाहूँगा, क्योंकि उनसे बात करने के लिए आज तो बहुत लोग हुए, बट जो लोग नहीं हुए हैं उनसे सब बात करने के लिए शायद कोई नहीं होगा। आस पड़ोस में आप शायद किसी से बात नहीं कर पा रहे होंगे। तो आप अगर कनेक्ट कर सकें, आपको कोई भी प्रॉब्लम हो, आप, आप किसी भी तरीके से समस्या से जूझ रहे हैं, तो आप मेरे Whatsapp नंबर जो आपके दिया गया है आप उसमें बेशक कॉल कर सकते हैं। जो भी आपकी प्रॉब्लम होगी I will try to sort out it at my level best. बिल्कुल आप uh, किसी भी time without any doubt you can call me any time, किसी भी टाइम कॉल करिए, मैं आपको की कॉल को, आपके मैसेज को अटेंड करूंगा और आप लोगों से कि जो भी समस्याएं होंगी उनको सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। सो, अगर इस वीडियो से आपकी थोड़ी बहुत भी हेल्प हुई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा अपने बंधुओं से, मित्रों से जिनका भी रिजल्ट अच्छा नहीं रहा या जो भी प्रिपरेशन नेक्स्ट करना चाहते हैं नेक्स्ट साइकिल के लिए, उनसे वीडियो शेयर कर दीजिएगा। और अपने आप को शांत रखें, शांति से जो भी रिजल्ट रहा उसको एक्सेप्ट करें और आगे बढ़ें।